यदि आपने गणित का ये पेपर कंप्लीट तैयार कर लिया तो आप एग्जाम में 80 में से 80 नंबर का स्कोर है वो मैथमेटिक्स गणित में आराम से कर सकते हैं। नमस्कार बच्चों, स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। अगर आप Rajasthan board कक्षा 10 के विद्यार्थी हैं तो इस वीडियो को आपको कंप्लीट देखना है। और आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10 गणित का एक ऐसा पेपर बताने वाला हूँ, एक वायरल पेपर बताने वाला हूँ जो आपके पूरा पेपर आपके महत्वपूर्ण है। यानी इस पेपर में जितने भी क्वेश्चन दिए गए हैं सारे क्वेश्चन आपको एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयार करने हैं। पूरा पेपर आपके इंपॉर्टेंट है, पूरा पेपर आपके वायरल है, गारंटेड है, तो अच्छे से आपको ये पूरा पेपर तैयार करना है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस बार जो समय है वो आपको दो दो घंटे पैंतालीस मिनट का मिलने वाला है और पूरा पेपर आपके 80 नंबर का आने वाला है। और निर्देश भी आप ये पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले पेपर में आपको यहाँ पर खंड ए दिया गया है, यानी सेक्शन ए दिया गया है। और इसमें पहला प्रश्न है आपके कि निम्नलिखित प्रश्नों में से दिए गए सही विकल्प का आपको चयन करना है। यहाँ पर पहला प्रश्न है, आपको एक संख्या दे रखी है तीन बटे दो की घात पाँच गुणा पाँच की घात दो, इसका दशमलव प्रसार के इसका जो दशमलव प्रसार है वो दशमलव के कितने इस कितने स्थानों के बाद शांत होगा। ओके, यानी कितने अंकों के बाद यह शांत होगा। तो ये ऑप्शन है, यानी इसमें मल्टीपल चॉइस वाले क्वेश्चन है, इसमें ऑप्शन दे रखे हैं आपको। ए में आपको दो दे रखा है, बी में आपको चार दे रखा है, स में आपको पाँच और द में आपको एक। तो आपका राइट आंसर वो आपको बताना है। और उसके बाद दूसरा प्रश्न आपको दिया गया है कि द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर प्लस निन्यानवे एक्स प्लस एक सौ सत्ताईस इसके शून्यक होंगे। तो ए में आपके दोनों धनात्मक, ब में दोनों ऋणात्मक, स में आपके एक धनात्मक होगा और एक ऋणात्मक, और द में आपके दोनों समान होंगे। तो आपको बताना है कि कौन सा ऑप्शन आपका सही होगा। और तीसरा प्रश्न है आपके कि मेरी आयु पुत्र की आयु की तिगुनी है, यानी तीन गुनी है। तेरह वर्ष बाद मेरी आयु पुत्र की आयु की दुगुनी रह जाएगी, तो मेरे और मेरे पुत्र की आयु आपको बतानी है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन में उनचालीस वर्ष, तेरह वर्ष और ब में आपके पैंतालीस वर्ष और पंद्रह वर्ष, और स में तीस वर्ष और दस वर्ष, और द में आपके छत्तीस वर्ष और बारह वर्ष। तो आपका राइट आंसर कौन सा होगा वो ऑप्शन आपको लिखना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या चार है आपकी कि द्विघात समीकरण टू एक्स स्क्वायर माइनस का root five x plus one equal में है आपके जीरो, इसके जो मूल है वो किस प्रकार के आने वाले हैं। तो ए में आपके दोनों भिन्न यानी वास्तविक मूल है, और ब में आपके दो बराबर वास्तविक मूल है, और स में आपके कोई वास्तविक मूल नहीं है, और द में दो से अधिक वास्तविक मूल है। और उसके बाद में पांचवा प्रश्न है कि एक समांतर श्रेणी आपको दे रखी है कि पाँच आठ ग्यारह और उसके बाद डैश डैश उसके बाद में फोर्टी सेवन है, तो इसका अंतिम पद से प्रथम पद की ओर दूसरा पद आपको बताना है। तो ए में आपके पचास है, ब में आपके पैंतालीस है, स में आपके चौवालीस और द में आपके इकतालीस।
उसके बाद में क्वेश्चन नंबर छः आपके कि रेखाखंड PQ को बिंदु आर किस अनुपात में विभाजित करता है, तो इसका जो रेशो है वो आपको बताना है। और प्रश्न संख्या सात है कि आयत ए ओ बी सी के तीन शीर्ष जिसके निर्देशांक हमें दे रखे हैं, इसमें हमें विकर्ण की लंबाई है वो बतानी है। और उसके बाद आठवां प्रश्न है कि दिया गया है कि साइन अल्फा बराबर एक बट्टा दो और कोस बीटा बराबर वन अपॉन टू, तो अल्फा प्लस बीटा का मान कितना होगा। और उसके बाद प्रश्न संख्या नौ है आपके कि two minus tan theta upon two cosec theta minus sec theta किसके बराबर होगा, टेन थीटा के या कोस थीटा या साइन थीटा या कोट थीटा, तो कौन सा ऑप्शन आपके सही होगा वो आपको बताना है। और उसके बाद प्रश्न संख्या दस है आपके, यदि पाँच सात नौ अक्ष इनका समांतर माध्य है नौ, तो हमें अक्ष का मान बताना है। और प्रश्न संख्या ग्यारह है कि बटन तीन पाँच चार सात चार दो एक चार तीन चार इसका हमें बहुलक बताना है। और प्रश्न संख्या बारह है कि एक थैले में एक कार्ड है जिन पर दो तीन चार यानी ग्यारह तक संख्याएं अंकित है। थैले में से यादृच्छिक एक कार्ड निकाला गया है, तो निकाले गए कार्ड पर एक अभाज्य संख्या आने की प्रायिकता हमें बतानी है। और उसके बाद रिक्त स्थानों की पूर्ति करें, तो इसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। ओके, यहाँ पर टोटल आपको छः क्वेश्चन दे रखे हैं जो जिनका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ओके, और उसके बाद तीसरा प्रश्न है आपके कि सात सौ सात सौ छप्पन को अभाज्य गुणनखंड के गुणनफल के रूप में आपको व्यक्त करना है। और उसके बाद इसमें दूसरा प्रश्न है कि एक द्विघात बहुपद ज्ञात कीजिए जिसके शून्यकों का योग और गुणनफल आपको दे रखा है। और तीसरे में आपको विभाजन एल्गोरिथम का प्रयोग करके आपको px को gx से भाग देना है। और उसके बाद में छठा प्रश्न, चौथा प्रश्न है कि अल्फा और बीटा का वह मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए आपको समीकरण युग्म का कोई हल नहीं है। और ये पांचवा प्रश्न है जो आप अच्छे से इसको पढ़ सकते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट पेपर है आपके। और उसके बाद में नेक्स्ट है इसमें द्विघात समीकरणों के मूल ज्ञात करने हैं। और उसके बाद में सारे क्वेश्चन आपको करने हैं, ये वन वन मार्क के क्वेश्चन है तो सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। उसके बाद में देखिए यहाँ पर दूसरा खंड आपको दे रखा है ब, और इसमें पहला प्रश्न है यानी प्रश्न संख्या चार है कि 404 तथा छियानवे का एच सी एफ यानी एच सी एफ तथा एल सी एम हमें ज्ञात करना है। और निम्न का सत्यापन करना है कि एच सी एफ गुणा एल सी एम बराबर दोनों दी गई संख्याओं का गुणनफल। और पांचवा प्रश्न है इसमें आपको भाग देना है जी एक्स को पी एक्स से। और छठा प्रश्न है इसमें गुणांकों के समान बनाकर यानी विलोपन विधि से ये दो समीकरण दे रखे हैं, इनको आपको हल करना है। और सातवां प्रश्न है कि तीन वर्ष पूर्व रहमान की आयु का व्युत्क्रम अब से पाँच वर्ष पश्चात आयु के व्युत्क्रमों का योग एक बट्टा तीन है, तो उसकी वर्तमान आयु हमें ज्ञात करनी है। और उसके बाद आठवां प्रश्न है आपके एक समांतर श्रेणी में है या नहीं है ये आपको बताना है और इसका जो सार्व अंतर है वो भी हमें ज्ञात करना है। और ये नौवा प्रश्न है, इसमें पहला पद पूछा है और दूसरा पद दे रखा है, तीसरा, चौथा और पांचवा पद हमें ज्ञात करना है और छठा पद दे रखा है माइनस का बाईस। समांतर श्रेणियों में रिक्त स्थान यानी जो बॉक्स है उनके पदों को हमें फाइंड करना है। ये आपके दसवां प्रश्न है, ये ग्यारहवां प्रश्न है, ये बारहवां, तेरहवां, चौदहवां, यानी सारे क्वेश्चन हमें करने अच्छे से। और इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर चौदह में हमें क्या निकालना है, तोरण खींचना है, ओके। और पंद्रहवा क्वेश्चन है, इसमें हमें माध्यक निकालना है यानी इसकी मीडियन हमें ज्ञात करनी है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर सोलह है हमें कि मान लीजिए आप एक पासे को आकृति में दर्शाए आयताकार क्षेत्र में यादृच्छिक रूप से गिराते हैं, इसकी क्या प्रायिकता है कि वह पासा एक मीटर व्यास वाले वृत्त के अंदर गिरता है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर सत्रह है आपके कि एक बट्टे पंद्रह, एक बट्टे बारह, एक बट्टे दस और ग्यारह पदों तक इस समांतर श्रेणी का हमें योग ज्ञात करना है। और उसके बाद अथवा में भी क्वेश्चन दे रखा है। और अठारहवां क्वेश्चन है कि उस त्रिभुज का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसके शीर्ष दे रखे हैं, ओके। और अथवा में भी एक क्वेश्चन दे रखा है, तो ये भी आपको अच्छे से करना है। और उसके बाद में क्वेश्चन नंबर नाइन है, क्वेश्चन नंबर नाइन में यहाँ पर आपको सर्वसमिका दे रखी है, इनको हमें सिद्ध करना है, ओके। इनमें से एक आपको करना है। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर बीस है, क्वेश्चन नंबर बीस में हमें क्वेश्चन नंबर बीस में हमें माध्य निकालना है यानी मीन निकालना है। और कुछ और इसके अथवा में हमें अगर मीन आपको नहीं आता है माध्य तो आप बहुलक भी ज्ञात कर सकते हैं। और उसके बाद क्वेश्चन नंबर इक्कीस है आपके कि दी गई स्थिति में रैखिक समीकरण युग्मों का निर्माण कीजिए और उन्हें ग्राफीय विधि से हल कीजिए, यानी ग्राफ है, ओके। तो या तो अथवा वाला कर लो, इसमें से एक आपको करना है यानी एक का आपको ग्राफ खींचना है। और क्वेश्चन नंबर बाईस है आपके कि चार सेमी त्रिज्या का एक वृत्त खींचिए और इस पर स्पर्श रेखाओं के एक ऐसे युग्म की रचना कीजिए कि इनके बीच का जो कोण है वो कितना है, सिक्सटी डिग्री। तो रचना का औचित्य भी देना है और वृत्त के केंद्र और स्पर्श रेखा के प्रतिच्छेद बिंदु के बीच की जो दूरी है उसको मापना है। और इसके अथवा में भी एक क्वेश्चन दे रखा है हमें। उसके बाद में क्वेश्चन नंबर तेईस है आपके, क्वेश्चन नंबर तेईस में हमें माध्यिक निकालना है, यानी ये जो आपको टेबल दी गई है इसमें हमें प्राप्तांक दे रखा है, अभ्यर्थियों की संख्या यानी वर्ग अंतराल और बारंबारता हमें दे रखी है, इसका हमें माध्यिक निकालना है, माध्यिक ज्ञात करना है। और अथवा में एक क्वेश्चन दिया गया है, अगर आपको माध्यिक नहीं आता है तो आप बहुलक भी ज्ञात कर सकते हैं, क्योंकि दूसरे क्वेश्चन में हमें बहुलक दिया तो बहुलक वाला क्वेश्चन भी आप कर सकते हैं। तो ये कंप्लीट पेपर आपको एग्जाम से पहले अच्छे से आपको तैयार करना है और इस पेपर का जो pdf लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां जाकर आप इस पेपर की pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं।